आज हम बात करने वाले है एक ऐसे टॉपिक पार जो हर सिविल एंजिनियर के दिमाग में होता है प्लानिंग एंजिनियर वर्सिस साइट एंजिनियर कौन सा बेटर है दोनों रोल्स कौन से इंपोर्टेंट है, उनका काम कैसा होता है और आपके लिए कौन सा सही होगा सब कुछ डीटेल में जानेंगे, तू चले शुरो करते हैं अज का वीडियो एंजिनियरिंग फील्ड में काम करने वाले एंजिनियर के लिए एक कॉमन कन्फूजन होता है प्लानिंग एंजिनियर बनना बेटर है या साइट एंजिनियर? दोनों रोल्स कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के बैकबोन है, लेकिन उनका काम, वर्क एंवाइरनमेंट और करियर पाथ काफी अलग होता है आज हम इस डीटेल्ड विडियो में दोनों प्रोफाइल्स का टेक्निकल कंपारिजन करेंगे रियल साइट और ओफिस एक्सपीरियन्स के बेस पार ताकि आप अपने लिए बेस्ट करियर चूज कर सके सबसे पहले बात करते हैं साइट एंजिनियर की साइट एंजिनियर का रोल होता है कंस्ट्रक्शन साइट पे अक्च्वल एक्जिकूशन को मॉनिटर करना जब आप सुबा एट बजे से पहले साइट पे पहुचते हो तब से लेकर कॉंक्रीट पोरिंग के एंट टक आपको हर चीज सुपरवाइस करनी होती है आप रिइन्फोस्मेंट का प्लेस्मेंट चेक करते हो शट्रिंग के अलाइन्मेंट को वेरिफाइ करते हो और एंशोर करते हो की साइट सेफटी प्रॉपली फॉलो हो रही है कभी-कभी सदन चेंजिस या डिलेस के कारण मैन्यूल अन्लोडिंग या लेबर कुओरिनेशन भी करना पड़ता है ये जॉब फिजिकली डिमांडिंग होती है लेकिन प्राक्टिकल नॉलिज का ओशन भी यही मिलता है अब बात करते हैं प्लानिंग एंजीनियर की प्लानिंग एंजीनियर प्राइमेरिली ओफिस बेस्ट रोल होता है जहां आपको प्रोजेक्ट स्केडूलिंग, माटीरियल प्लानिंग, रीसोर्स अलोकेशन और बिलिंग मैनेज करना होता है आप प्राइमाविरा, MS प्रोजेक्ट और Excel जैसे सॉफ्ट्वेर का उसे करके Gantt Charts बनते हो Cash Flow Projections तयार करते हो और Progress Reports क्लाइंट को भेजते हो प्लानिंग एंजीनियर का काम on-paper execution को स्ट्रीमलाइन करना होता है ताकि प्रोजेक्ट ताइम पार कम्प्लीट हो अगर हम technical skills की बात करें to site engineer को drawing reading, layout marking, BBS, bar bending schedule, QAQC testings जैसे cube testing, slump test का detailed knowledge होना चाहिए Use site पे हर activity का daily progress report बनाना पड़ता है और contractors के साथ coordination करना पड़ता है वही planning engineer को software tools का strong command होना चाहिए और उससे quantity estimation, BOQ preparation, cost management और timeline analysis का deep understanding होना चाहिए Work environment काफी different होता है दोनों roles का Site engineer outdoor work करता है, extreme heat, rain, dust सब कुछ face करता है Long hours काम करना होता है, weekends पे भी कभी-कभी site चलती रहती है लेकिन इसके बदले में आपको real-time exposure मिलता है आप concrete के हर पोमी रहते हो और आपकी presence से actual structure खड़ा होता है दूसरी तरफ, planning engineer का काम comparatively comfortable होता है Office environment, AC room, meetings और computer-based documentation लेकिन field exposure कम होता है, जो एक disadvantage हो सकता है अगर आपको execution समझना है अगर salary comparison करें, to starting me दोनों roles similar होते है 15K से 30K per month fresher को मिलता है लेकिन planning engineer का growth track थोड़ा fast होता है क्योंकि वो client interaction और management के करीब होता है आप quickly project coordinator, senior planner और project manager बैन सकते हो Site engineer का growth भी strong है लेकिन उससे ज्यादा site experience और tough conditions का face करना पड़ता है एक experienced site engineer भी project in charge या construction manager तक पहुचता है especially अगर उसका field knowledge solid हो एक और important point है stress level Site engineer को real-time issues handle करने होते है जैसे concrete truck delay हो गया, labor absent है, formwork थीक से नहीं लगा या test report reject हो गया उस वक्त decision लेना पड़ता है, pressure manage करना पड़ता है Planning engineer का stress different होता है Tight deadlines, client pressure for accurate reports और कभी-कभी unrealistic scheduling demands तो अब सवाल ये उटता है, कौन सा role better है? इसका सीधा जवाब ये है कि दोनों roles की value अपनी जगह है अगर आपको field में काम करना पसंद है आप physically strong हो और practical knowledge सीखना चाहते हो तो site engineer role आपके लिए perfect है लेकिन अगर आपको planning, software, documentation और office environment पसंद है और आप long term management level पे काम करना चाहते हो तो planning engineer आपके लिए better option हो सकता है बहुत से engineers ऐसे भी है जो पहले site पे काम करके बाद मी planning मी shift करते है ताकि उनका execution और planning दोनों strong हो और कुछ log starting से ही planning choose करते है और corporate level पे grow करते है दोनो roles के pros and cons है आपको decide करना है आपकी personality, interest और career goal के हिसाब से कौन सा path best रहेगा end me बस इतना ही कहेंगे site और planning engineer दोनो एक project के दो strong pillars है दोनो एक दूसरे के बिना अधूरे है so respect both roles and choose wisely अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो to like करें, share करें और channel The Engineer's Life को subscribe करना ना भूले अपना opinion comment में लिखना ना भूले planning या site engineer आप क्या choose करोगे